नमस्कार, स्वागत है आपका India News InKhabar में और मैं हूं मनोज कुमार। ज़िंदगी की गति भी बड़ी अजीब है। ज़िंदगी जब खेल खेलती है, अपना दांव चलती है तो सब कुछ बदल जाता है। व्यक्ति की प्राथमिकताएं बदल जाती है, उसकी सोच बदल जाती है, उसका क्रियाकलाप बदल जाता है, यानी सब कुछ बदल के रह जाता है। ऐसा कुछ हो रहा है पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ। चूँकि ममता बनर्जी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच की जो खींचतान है वो किसी से छिपी नहीं है, दोनों के बीच की जो राड़ है वो किसी से छिपी नहीं है। कई मौके पर तो ममता बनर्जी ने साफ कह दिया था कि वो नरेंद्र मोदी को तो अपना प्रधानमंत्री भी नहीं मानती। सोचिए जरा कितने मुश्किलों से उन्होंने खुद को समझाया था और प्रधानमंत्री से मिलने की इच्छा जताई थी और उसके बाद पीएमओ की तरफ से वक्त भी दे दिया गया था। बुधवार को यानी आज शाम साढ़े चार बजे की मुलाकात तय थी, लेकिन लगता है कि ज़िंदगी को कुछ और मंजूर था। जैसे ही वो हवाई अड्डे पे पहुंची, पश्चिम बंगाल कोलकाता हवाई अड्डे पे चली तो थी प्रधानमंत्री से मिलने के लिए, लेकिन हवाई अड्डे पे उनकी मुलाकात हो गई प्रधानमंत्री की पत्नी जशोदाबेन से। उसके बाद ममता बनर्जी ने कहा कि प्रधानमंत्री से तो मिलना फिर बाद में होगा, पहले मुलाकात तो जशोदा बहन से होगी, और उन्होंने अपना फ्लाइट कैंसिल कर दिया। और वहाँ हवाई अड्डे पर ही लगभग एक घंटे तक जशोदाबेन के साथ उन्होंने मुलाकात की, उनकी मुलाकात हुई। उन्होंने बाकायदा साड़ी मंगवाई, काफ़ी खातिरदारी की जशोदाबेन से, और खबर ये आ रही है कि काफ़ी देर तक उन लोगों ने एक दूसरे का हालचाल तो जाना ही, व्यक्तिगत मुद्दों पर भी बातचीत हुई, अन्य मुद्दों पर भी काफ़ी सलाह मशविरा हुई, दोनों ने अपने विचारों का आदान प्रदान किया और प्रधानमंत्री से मिलने का प्रोग्राम फिलहाल ममता बनर्जी ने कैंसिल कर दिया। हालांकि उन्होंने ये साफ नहीं किया कि क्या बुधवार को उनकी मुलाकात होगी कि नहीं होगी, लेकिन अब देखना होगा कि पश्चिम बंगाल से आज वो फ्लाइट लेती हैं कि नहीं दिल्ली के लिए, क्योंकि साढ़े चार बजे का वक्त निर्धारित था। अब जशोदाबेन वहां अचानक पहुंच कैसे गई, क्योंकि जशोदाबेन अभी दो दिवसीय दौरे पे धनबाद गई हुई थी और वहां पे एक वैश्य सम्मेलन चल रहा था और काफ़ी वहां पे मुख्य अतिथि के तौर पे जशोदाबेन को वहां आमंत्रित किया गया था। काफ़ी खातिरदारी वहां पे हुई। चूँकि प्रधानमंत्री की पत्नी है इसलिए विधि व्यवस्था की काफ़ी चाक चौबंद व्यवस्था थी, लेकिन बीजेपी का कोई भी अधिकारी या फिर नेता वहां दिखाई तो नहीं दिया। और सोचिए जब जरा प्रधानमंत्री से काफ़ी वर्षों से वो अलग हैं, लेकिन फिर भी चूँकि प्रधानमंत्री कल अपना सत्तरवां जन्मदिन मना रहे थे और उनके नाम की पूजा कराने के लिए धनबाद से वो आसनसोल जा पहुंची जशोदाबेन और वहां माता कल्याणेश्वरी के मंदिर में उन्होंने प्रधानमंत्री के नाम की पूजा कराई और वहीं से लौटने के क्रम में उनकी मुलाकात हो गई पश्चिम बंगाल वहाँ कोलकाता के हवाई अड्डे पे मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से। और उसके बाद दोनों इतनी आत्मीयता से मिली कि ममता बनर्जी ने पूर्व निर्धारित अपना सरकारी कार्यक्रम, जो कि उन्होंने कहा था कि वो राज्य के बहुत सारे मसलों को लेकर प्रधानमंत्री से मुलाकात करने वाली हैं, कुछ फंडिंग की बात करेंगी, अन्य भी मसले हैं उसकी बातचीत की जाएगी, जैसा कि उन्होंने कहा था, वो सारा कुछ उन्होंने कैंसिल कर दिया और जशोदाबेन के साथ ही उन्होंने वक्त गुजारना मुनासिब समझा और काफ़ी वहाँ पे समय दिया। प्रधानमंत्री भी कई मौके पर कह चुके हैं कि अगर ममता बनर्जी के साथ वो अपने संबंधों की अगर बात करेंगे, उसका खुलासा करेंगे कि किस प्रकार से ममता बनर्जी का स्नेह उन्हें मिलता रहा है, वो हर मौके पर हर जन्मदिन पे वो उन्हें कुर्ता पाजामा भेंट करती हैं, तो उनका राजनीतिक नुकसान हो जाएगा। लेकिन फिर भी उन्होंने इस बात का जिक्र किया था। तो ममता बनर्जी बहुत संभव है कि उनके लिए कुर्ता पाजामा लेकर पहुंच रही होंगे दिल्ली, लेकिन जशोदाबेन चूँकि रास्ते मुलाकात हो गई और उसके बाद उन्होंने सारा कार्यक्रम कैंसिल कर दिया और उसके बाद जशोदाबेन के साथ अपना वक्त गुजारा। और वहाँ के जो कुछ राजनीतिक टीकाकार हैं उनका ये मानना है कि चूँकि जशोदाबेन प्रधानमंत्री की पत्नी हैं और दोनों स्त्रियों की जब मुलाकात हुई होगी तो बहुत सारे मसलों पर वैचारिक तौर पे आदान प्रदान हुआ होगा, हाल दिल बयां किया गया होगा। हो सकता है कि प्रधानमंत्री के निजी जीवन से उनके व्यक्तित्व के बारे में भी शायद इस विषय पे चर्चा हुई होगी, इसकी पूरी संभावना है। लेकिन हाँ, निश्चित तौर पे ये ज़रूर कहा जा सकता है कि इस मुलाकात ने जो संभावित जो मुलाकात थी प्रधानमंत्री के साथ, उसके समय सारणी को ज़रूर बिगाड़ दिया। क्योंकि ममता बनर्जी की तरफ से अभी यह साफ नहीं किया गया है कि आज बुधवार को वो फ्लाइट से दिल्ली पहुंचेंगी क्या, उनकी मुलाकात प्रधानमंत्री से होगी क्या, या जशोदाबेन से मुलाकात हो जाने के बाद ही इस मुलाकात को पूरा मान लिया जाए, मान लिया जाए कि प्रधानमंत्री से मुलाकात हो गई, या जशोदाबेन से मुलाकात के बाद क्या प्रधानमंत्री से मिलने का कोई अर्थ अब नहीं बचा क्या। ये तमाम सवाल हैं जो ये फ़िज़ा में हैं, जिसका जवाब अभी लोगों को नहीं मिल रहा। तो ये अप्रत्याशित घटना थी जिसकी वजह से ममता बनर्जी ने अपना पूर्व निर्धारित शेड्यूल को चेंज कर दिया, बदल दिया पूरी तरह से, और बड़े ही आत्मीयता के साथ उन्होंने वक्त गुजारा जशोदाबेन के साथ। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।